हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी खबर में। तो आंगनबाड़ी से जुड़ी हर राज्य हर जिले की खबर आपको दिखाई जाएगी। तो आप हमारा ये वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं, किस ज़िले से देख रहे हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि हम आपके लिए आपके राज्य और आपके ज़िले की खबर भी दिखा सकें। तो आंगनबाड़ी से रिलेटेड जो आंगनबाड़ी योजनाएँ हैं, चाहे किसी राज्य में वो नई योजनाएँ लागू हो, चाहे किसी ज़िले में उन योजनाओं की शुरुआत की गई है, इसकी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन को जरूर। आज मैं आप सभी को बिहार राज्य के एक ज़िले की खबर दिखा रहा हूं, जहां पर विश्व स्तनपान दिवस मनाया जा रहा है। और वहां पे विश्व स्तनपान दिवस कैसे मनाया जा रहा है, जैसे कि आप यहां पे हेडलाइन में देखेंगे कि फिल्म दिखाकर स्तनपान के महत्व के बारे में महिलाओं को दी जानकारी। तो जो स्तनपान सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर मनाया जा रहा है, जैसे कि 1 से लेकर 7 तारीख के बीच में आपको एक दिन स्तनपान दिवस मनाना है अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर। तो यहाँ पे जो आप लोग यहाँ पे फोटो देख रहे हैं, गोद भराई करती CDPO एवं आंगनबाड़ी सेविका। तो आंगनबाड़ी सेविका के साथ CDPO भी मौजूद है, जो गोद भराई करते समय स्तनपान दिवस को भी यहाँ पे मना रही है। जो स्तनपान करने वाली माताएं हैं उनको बुलाकर यहाँ पे क्या क्या जानकारी दी गई है, चलिए मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और साथ ही अन्य सेवकाओं के साथ भी इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इस खबर को विस्तार से जानते हैं। सिमरी प्रखंड में विश्व स्तनपान सप्ताह के अवसर पर दुल्हापुर सिमरी गांव में माताओं की बैठक की गई, जिसकी अध्यक्षता CDPO Sangeeta कुमारी द्वारा किया गया। बैठक के दौरान लोगों को स्तनपान से संबंधित फिल्म दिखाकर स्तनपान के महत्व के बारे में बताया गया। इस दौरान बच्चों को गंभीर बीमारी से बचाव, शिशु मृत्यु दर में कमी, स्तनपान की सही पोजीशन, कैंसर जैसी गंभीर बीमारी, 6 माह तक सिर्फ और सिर्फ स्तनपान आदि बातों की चर्चा की गई। तो जैसे कि जो बच्चा जन्म लेता है उसको 6 माह तक सिर्फ माँ का दूध ही पिलाना है, इसके अलावा कुछ नहीं देना है। बैठक में फिल्म के माध्यम से समझाया गया कि जन्म के पहले घंटे से स्तनपान शुरू करने वाले नवजात शिशुओं में मृत्यु दर की संभावना 20% तक कम हो जाती है। तो जन्म के बाद आपको पहले घंटे से ही बच्चे को दूध पिलाना स्टार्ट कर देना है, इससे कि बच्चों में जो मृत्यु दर की संभावना है वो 20% तक कम हो जाती है। इसके साथ ही पहले 6 महीने तक केवल स्तनपान करने वाले शिशुओं में डायरिया एवं निमोनिया से होने वाली मृत्यु की संभावना 11 से 15 गुना तक कम हो जाती है। अपने माँ का दूध पिलाएंगे तो इससे जो बच्चों में डायरिया एवं निमोनिया से होने वाली मृत्यु की संभावना है वो 11 से लेकर 15 गुना तक कम हो जाती है। स्तनपान करने वाले शिशुओं को समुचित ढंग से शारीरिक एवं मानसिक विकास होता है एवं वयस्क होने पर उनमें असंचारी NCD बीमारियों के होने की भी संभावना कम हो जाती है। इसके साथ ही स्तनपान कराने वाली माताओं में स्तन एवं ओवरी कैंसर होने का खतरा भी नहीं होता है।
तो ये जो खबर मैंने आप सभी को दिखाया, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को ये खबर कैसा लगा, ये जानकारी कैसा लगा? जैसे कि आप सभी को आंगनबाड़ी केंद्रों पर स्तनपान दिवस कैसे मनाना है, किस प्रकार से जो बातें हैं वो माताओं को बताना है, ताकि जो बच्चों में, नवजात शिशुओं में मृत्यु दर की संभावनाएं हैं वो कम हो सके। इसके लिए सारी जानकारी आपको इस दौरान समझाना है। तो आप सभी को ये जानकारी अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ अन्य सेविकाओं के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आज के इस खबर में फ़िलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं फिर किसी नए खबर के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।